दोस्तों, आप सभी C S C V L E भाइयों के लिए एक और नोटिस निकल के आई है सी एस सी की तरफ से। अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आप सभी को सी एस सी के माध्यम से आधार सेंटर का काम मिला हुआ है और आप लोग आधार सेंटर का काम करते हैं, तो यह वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। आधार सेंटर चलाने के लिए रूल रेगुलेशंस के बारे में कुछ जानकारी आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। सी एस सी की तरफ से बहुत बड़ा नोटिस निकल के आया है। अगर आप कोई भी गलती करते हैं तो आपकी एक गलती के चलते आपके सी एस सी सेंटर को ब्लॉक किया जा सकता है। साथ में ही आपका जो UCL ID है उसे भी तत्काल प्रभाव से डीएक्टिवेट किया जाएगा। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे और इस वीडियो को और लोगों तक जरूर पहुंचा दें ताकि और लोगों को भी इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है, प्रिय वीएलई, आधार यूसीएल पर काम करते समय कृपया निम्नलिखित बिंदुओं का पालन करें, इसे ध्यानपूर्वक पढ़ें और इन दिशा निर्देशों का शर्त पूर्णतः पालन करें। यहाँ बताया गया है नंबर एक में C S C B C द्वारा चलाए जा रहे Aadhaar online demographic update centre में रेट चार्ट बाहर और अंदर भी दोनों जगह होना चाहिए। नंबर दो बताया गया है, पंजीकृत C S C B C केंद्र पर ही यूसीएल को कार्य करना है, अन्य किसी जगह पर पाए जाने पर सेंटर निरस्त कर दिया जाएगा। मतलब कि आपका जहाँ कॉमन सर्विस सेंटर है, जहाँ पे आप बैंक बीसी चला रहे हैं, सीएसपी चला रहे हैं, वो ठीक उसी स्थान पर, उसी लोकेशन पर ही आपको जो है आधार यूसीएल का काम करना है। अगर आप किसी और लोकेशन पे करते हैं तो आपके जो सेंटर को तुरंत तत्काल प्रभाव से निरस्त कर दिया जाएगा। नंबर तीन बताया गया है, ऑपरेटर सिंक करते समय सेंटर का नाम CSC Aadhaar demographic update centre ही भरें, इसके अलावा कोई भी नाम आप ना भरें, ठीक है। नंबर चार में बताया गया है, यूआईडी या फिर C S C S P B team द्वारा V L E U C L केंद्र का कभी भी दौरा किया जाएगा। अगर कोई भी दुर्व्यवहार करता अगर कोई भी दुर्व्यवहार करता हुआ पाया जाता है या आधार अपडेट के लिए अतिरिक्त शुल्क लेता है तो यूसीएल केंद्र और सीएससी आईडी को तुरंत रद्द कर दिया जाएगा। नंबर पाँच बताया गया है, आधार अधिनियम 2016 के अनुसार संबंधित बीसी वीएलई के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की जाएगी। नंबर छः में बताया गया है, नवीनतम U I D A I O M U के अनुसार दिनांक छः चार दो हज़ार इक्कीस ऐसे मामलों में भ्रष्टाचार की प्रति घटना पचास हज़ार या फिर एक लाख रुपए तक काटा जाना है। नंबर सात में बताया गया है, सिर्फ ओरिजिनल दस्तावेज पर ही कार्य करें, फोटोकॉपी मान्य नहीं है। अगर आप आधार यूसीएल पे काम कर रहे हैं और कोई कस्टमर आपके पास आता है कि हमें अपने आधार कार्ड के अंदर अपना नेम चेंज करवाना है या फिर अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाना है या फिर अपना एड्रेस चेंज करवाना है, तो वहाँ जो बताए गए डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वह ओरिजिनल ही आपको कस्टमर से लेने हैं। अगर वह उसकी फ़ोटोकॉपी आपको देता है तो आप उस पर काम नहीं करेंगे, ठीक है। अगर ऐसा काम करते हैं तो आपकी जो मशीन है वो डीएक्टिवेट की जाएगी, साथ में आपकी यूसीएल को जो है सस्पेंड किया जा सकता है। नंबर आठ में बताया गया है कि लगातार बोले जाने के बाद भी कई लोग यूआईडी नियम के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं। आपके प्रत्येक एनरोलमेंट की समीक्षा यूआईडी द्वारा की जाती है, अतः दिए गए नियमों के अनुसार कार्य करें। नंबर नौ में बताया गया है, यदि किसी व्यक्ति विशेष के पास कोई दस्तावेज नहीं है तो इस दशा में यूआईडी द्वारा दिए फॉर्मेट का ही उपयोग करें, यानी कोई दस्तावेज मान्य नहीं होगा। केंद्र पर सभी को रजिस्टर अवश्य रूप से बनाना है, नहीं पाए जाने पर सेंटर निरस्त किया जाएगा। तो जितने भी यूसीएल पे काम कर रहे हैं, जितने भी वीएलई, आप सभी को एक रजिस्टर ज़रूर बना लेना है, ठीक है। और उसमें जो कस्टमर आएंगे, जो भी मेंशन अपडेट कराते हैं, उनका आपको पूरा डिटेल मेंशन करके रखना है। यहाँ पे ग्यारह नंबर बताया गया है, सॉफ्टवेयर टेम्परिंग एवं रबर प्रिंट का उपयोग ही की सूचना पर सीएससी आईडी एवं यूसीएल आईडी दोनों ब्लॉक की जाएगी। प्रत्येक बीसी को रोजाना पाँच लेन देन अपने बीसी कोड से करना अनिवार्य है। आधार कार्य करने का निर्धारित समय सुबह नौ से शाम छः बजे तक है। इससे पहले इस समय अवधि से पहले या बाद में कार्य मत करें। वेली अपना सेंटर रोजाना सोमवार से रविवार प्रतिदिन खोल सकते हैं। Aadhaar centre banner, rate list, customer register प्रत्येक यूसीएल सेंटर के लिए अनिवार्य है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, you can contact us at toll free number. यहाँ पे आप सभी को जो है कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, जो कि टोल फ्री नंबर है। यह दिल्ली का नंबर है हेड ऑफिस का, तो आप जो है इससे कॉल करके हेल्प भी ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है ऑफिशियल आईडी दी गई है और यहाँ पर जो है कुछ जो अधिकारी लोग होते हैं उनका यहाँ पे मोबाइल नंबर, साथ में उनकी ईमेल आईडी वगैरह भी दी गई है। तो आप लोग इनसे तत्काल प्रभाव से कॉन्टैक्ट करके बात कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं। बाकी जो स्टेट ऑफिस का जो पता है, CSC e governance services India limited, बाकी यहाँ पे जो ये एड्रेस वगैरह है, तो ये दोस्तों उत्तर प्रदेश यानी यूपी स्टेट के हेड ऑफिस जो है वो लखनऊ में है, तो वहाँ का ये एड्रेस दिया गया है। तो अगर आप लोग यूपी से बिलोंग करते हैं तो आप लोग जो है इस ऑफिस में भी विजिट करके पता कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे समझ गए होंगे। और यह जो आप आपको अभी हम बता रहे थे, यह दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में देख रहे हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली यहाँ पे आ सकते हैं, या फिर आप अपने टेलीग्राम ऐप पे सर्च करेंगे R.K GUPTA TECH और उसके बाद आप उसमें सर्च करने के बाद आप वहाँ से उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि यहाँ से आप सभी को जो है हर एक जो है मैसेज सी एस सी के माध्यम से जो भी आता है आप सभी को मिलता रहेगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपको एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much.